डिक्टेशन स्टार्ट होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। वृक्ष और जंगल कट रहे हैं विराम। यह ग्रामीण जीवन के करीब वक्त गुजार चुके किसी भी व्यक्ति का दुख हो सकता है कि गांव में एक समय में जो दर्जन भर अमराइयाँ थी वे देखते देखते कट गईं विराम। वहाँ आज बस्तियाँ बस गई हैं विराम। यह हमारी आज की आधुनिक जीवन पद्धति का नमूना है विराम। जब हम गांव कस्बे में रहते थे तो वृक्षों से प्रेम करते थे विराम। उनके महत्व को समझते थे, अमरैया सजाते थे विराम। आम, जामुन और अन्य फलदार वृक्ष किसी मायावी चमत्कार से नहीं उगते थे विराम। निसंदेह हमारे पुरखों ने इन्हें बड़े जतन से लगाया होगा विराम। उन्हें मालूम था कि आने वाली पीढ़ी के लिए यह अपरिहार्य है विराम। क्या ऐसा नहीं लगता कि उन्होंने अपनी दृष्टि से आने वाली पीढ़ी को एक ऐसा प्राकृतिक संबल दिया था, विरासत दी थी कि जिसकी छाया में हम सुखी, समृद्ध या खुशहाल जीवन जिएं विराम। मगर हमारी लालच की अकर्मण्यता की शायद कोई इंतहा नहीं है विराम। सवाल है कि क्या हमने इस मसले पर कभी सोचा है कि हमारी इस उदासीनता और नींद में खोए रहने का हासिल क्या होने वाला है विराम। हम सब समझते हैं और यह सच है विराम। एक अनपढ़ से भी पूछ लिया जाए तो वह संवेदना का भरपूर प्रदर्शन करते हुए कहेगा कि वृक्ष हमारा जीवन है विराम। आज की स्थिति पर वह दुख भी जाहिर करेगा विराम। जिसके हाथों में दारोमदार है वह खामोश है विराम। यह सब कुछ जान कर भी अनजान बनने का नाटक क्यों करते हैं हम विराम। इस मसले पर हमारे बीच कोई गंभीर विमर्श और कुछ ज़मीनी स्तर पर सक्रिय गतिविधियां क्यों नहीं दिखाई देती विराम। दरअसल शहरों को जोड़ने वाले लंबे राजमार्ग बन रहे हैं विराम। सरकारों की ओर आश्वासन दिया जाता है कि जितने वृक्ष कटेंगे उससे चार गुना ज़्यादा पेड़ सरकार और ठेकेदार के कारिंदे लगाएंगे विराम। सौभाग्य या दुर्भाग्य।
हमारे शहर में भी छह या चार लेन की सड़कें बड़ी तेज़ी से बन रही हैं विराम। यह सड़कें विकराल दिखाई देती हैं, मानो कहाँ जा रही हों, कुछ पता नहीं विराम। यह भी ध्यान में आता है कि अचानक प्रकट होकर ये कितनी ज़िंदगियों को लील जाएंगी विराम। पैरा। समंदर ने हमें बहुत कुछ दिया है, लेकिन हम उसे कचरे के सिवाय कुछ नहीं दे रहे विराम। International Union for Conservation of Nature की एक रपट के मुताबिक हर साल लगभग तीस करोड़ टन प्लास्टिक का निर्माण होता है विराम। इसमें से लगभग एक दशमलव चार करोड़ टन प्लास्टिक कचरे के रूप में हर साल समंदर में डाल दिया जाता है विराम। समुद्र की गहराई का उपयोग बड़ी मात्रा में परमाणु सामग्री दफन करने के लिए भी किया गया विराम। पहले और दूसरे विश्व युद्ध के बाद के वर्षों में ब्रिटिश, अमेरिकी, सोवियत, ऑस्ट्रेलियाई और कनाडाई सरकारों ने सैकड़ों हजारों टन अप्रचलित रासायनिक हथियारों को ड्रमों में भरकर या टुकड़ों में बांटकर पानी की गहराई में दफन कर दिया विराम। हालांकि सार्वजनिक आक्रोश के कारण इस प्रथा को उन्नीस सौ बहत्तर में समाप्त कर दिया गया था विराम। मगर वर्ष दो हज़ार उन्नीस के एक अध्ययन में आर्कटिक महासागर के तल पर कम से कम अठारह हज़ार रेडियोधर्मी वस्तुएं बिखरी हुई पाई गईं। उनमें से कई सोवियत संघ द्वारा फेंकी गई थीं विराम। जब ये वस्तुएं अपना जहर पानी में छोड़ना शुरू कर देंगी तब क्या होगा विराम। कई पर्यावरणविदों ने इस स्थिति को समुद्र तल पर धीमी गति से चल रहा चेरनोबिल कहा है विराम। पैरा। हर त्योहार का अपना एक मूल उद्देश्य होता है जो हमें एक आदर्श जीवन जीने की प्रेरणा देता है विराम। इसके केंद्र में बंधुत्व, मानवतावाद, आपसी समझ, सहयोग और सम्मान आदि शामिल रहे हैं विराम। मगर हम देख रहे हैं कि वर्तमान में हमारे त्योहार अपनी मूल भावना से पूरी तरह भटक चुके हैं विराम। इन्हें भटकाने वाला कोई और नहीं, हम आप ही हैं विराम। हमने अपने त्योहारों को बाजारवाद के हिसाब से परिभाषित कर दिया या फिर अपनी अपनी सुविधा अनुसार मनाने का प्रचलन बढ़ चुका है विराम। अब इन त्योहारों की मूल भावना लगभग गर्त में जा चुकी है विराम। हम अपने उत्सवों के नाम पर हुड़दंग, नशाखोरी, छेड़खानी और नफरत की गतिविधियों को बढ़ावा दे रहे हैं विराम। हाल में बीती होली में एक अर्थहीन वाक्य के नाम पर जबरन लोगों को या किसी अन्य समुदाय को प्रताड़ित किया जाना हो या नशे में धुत युवा पीढ़ी द्वारा किए जाने जीवन के जोखिम वाले करतब या फिर महिलाओं से की जाने वाली अभद्रता हो, ऐसे दृश्य निश्चित रूप से चिंताजनक और डरावने हैं विराम। एक आदर्श समाज ऐसा नहीं हो सकता विराम। अगर ऐसा ही रहा तो कहीं ऐसा न हो कि अब हमारे त्योहार मुबारक के बजाय दुर्व्यवहार मुबारक हो जाए विराम। पैरा। एक समय था जब हर पार्टी के जमीनी कार्यकर्ता जी जान लगाकर अपने दल को जीतने के लिए कई दिनों तक मुफ्त सेवाएं देते थे और ग्रामीण क्षेत्र में प्रचार के लिए सेव मुरमुरा से पेट भरकर प्रचार करते थे विराम। अब कार्यकर्ताओं को अच्छे खाने पीने के साथ पर्याप्त राशि का भुगतान करना होता है विराम। जब चुनाव में इस तरह के खर्च में बढ़ोतरी होगी तो लोकतंत्र का मकसद कैसे पूरा होगा, इसका अंदाज़ा लगाया जा सकता है विराम। इस बार फिर चुनावों में खर्च को लेकर सभी दल उत्साहित दिख रहे हैं विराम। हालांकि द्वारा हालांकि माना जा सकता है कि सर्वाधिक खर्च सत्ता पक्ष द्वारा होगा, जो शायद निर्धारित खर्च सीमा से कई गुना अधिक भी हो सकता है विराम। दरअसल प्रत्येक प्रत्याशियों के लिए राशि निर्धारित है, लेकिन अगर पार्टी द्वारा प्रत्याशियों पर किए जाने वाले खर्च को प्रत्याशी के खर्च में नहीं जोड़ा जाएगा तो जाहिर है इस रास्ते से असीमित धन खर्च होगा, जिस पर आयोग की कोई पाबंदी नहीं रहेगी विराम। ऐसा लगता है कि हमारा लोकतंत्र अब बहुत महंगा पड़ने लगा है विराम। कम खर्चे में चुनाव करवाने के रास्ते खोजने होंगे विराम। पैरा।
पृथ्वी की घूर्णन गति में कमी पढ़ा विराम। इससे पता चलता है कि हम किस हालत में पहुंच चुके हैं और कितनी चिंताजनक स्थिति है विराम। मगर लगभग सभी लोगों को इन विषयों के प्रति कोई गंभीर रुचि नहीं है विराम। अगर इन खबरों के आधार पर विचार किया जाए तो पूरी पृथ्वी खतरे में है विराम। 2015 के पेरिस समझौते की 1.5 डिग्री ताप की सीमा को हम लांघ चुके हैं विराम। भारत सहित दुनिया के कई हिस्सों में पानी की कमी हो रही है विराम समाप्त। दोस्तों इसमें एक चीज़ यहाँ पे मैं बता देता हूँ, जैसे कि ये शब्द है, आपको दिख रहा होगा रुचि, ये रुचि नहीं है, ये है रुचि, ठीक है। ये छोटी बड़ी मात्रा को इसका उच्चारण करने का ये तरीका है, ठीक है। वो रुचि नहीं है, वो है रुचि। और कुछ शब्द मैं बता देता हूँ आपको जो मेरी नज़र में आए थे अभी, देखते हैं। एक तो था देखो संबल, ये लिखना देख लेना, वो भय वाला भय नहीं आता, इसमें आता है संबल, ब आता है बकरी वाला, ठीक है, संबल। ऐसे छोटे छोटे शब्द होते हैं जो एग्जाम टाइम में ऐसे अपन कंफ्यूज, जैसे इसमें देखो ये अपढ़ था, अपढ़ कोई शब्द नहीं होता, अनपढ़ होता है, तो जो मैंने सही कर दिया था, ठीक है, अपढ़ नहीं होता, अनपढ़ होता है। ये मैं जूम कर रहा हूँ, जैसे अपढ़ है, ठीक है। और कुछ शब्द है इसमें, दारोमदार तो चलो ठीक है। देखो डिक्टेशन बड़ी हो जाएगी, मैं शब्द ढूंढ रहा हूँ तो डिक्टेशन थोड़ी, डिक्टेशन बड़ी होती है तो क्या है, लोग देखते नहीं कि इतनी बड़ी डिक्टेशन क्या है बारह तेरह मिनट की, तो उसलिए मैं सारे शब्द बता नहीं पाता, इसलिए। जैसे ये है छः, देखो छः छः ऐसे होता है, है आता है इसमें, वो नहीं आता जो दो सेमी कोलन वाला जो दो लगा देते हैं ना, वो नहीं आता, ये छः ऐसे होता है, है आता है इसमें, ये वाला ठीक होता है, ठीक है। और इसमें दोस्तों ऐसे सेंटेंस काफ़ी आए, जैसे देखो ये सड़कें विकराल दिखाई देती हैं, इसमें फिर बहुवचन वाला मानो कहाँ जा रही हो, ठीक है, ऐसे इसमें काफ़ी सारे आए हैं, जैसे नीचे मैं बता देता हूँ आपको। और दो शब्द इसमें आए, समंदर और समुद्र, इसमें कंफ्यूज मत होना, यदि आपने लिखने में गलती की हो, नहीं की हो तो बहुत अच्छी बात है, यदि कर दी हो तो मैच, मैच करते टाइम देख लेना, एक, एक है समंदर, एक है समुद्र, ठीक है। बोलने में भी आपको फ़र्क दिखाई दिया होगा, इंग्लिश का शब्द है, चलो कोई बात नहीं। बाकी है इसमें ये देख लेना, ऑस्ट्रेलियाई, कनाडाई, ये सारी चीज़ें देख लेना, सैकड़ों हजारों, और बाकी गर्त भी था, एक गर्त में चली जा रही हैं, ऐसा भी कुछ था, नशे में धुत होकर ऐसे भी कुछ था। तो ये ऐसे छोटे-छोटे शब्द हैं, तो ये आप देख लिया कीजिए अच्छे से, क्योंकि इस यदि आप डेली ऐसा जैसे मैं एनालाइज कर रहा हूँ ना, ऐसा डेली करते हैं ना, यदि आप चाहे आप इसका ट्रांसलेशन नहीं करो, यदि आप पीडीएफ को भी देखते हो ना, केवल स्टेनो को छोड़ के हिंदी के पीडीएफ को भी देखते हो, तो का त्यौहार पे एक ही मात्रा आती है, तो काफ़ी आपको आ, अच्छा बेनिफिट मिलेगा दस पंद्रह दिन में, बीस दिन बाद में, ठीक है। हुड़दंग देख लो, आ, और ऐसे यदि डेली के सोचो आप दस शब्द भी हिंदी के सही करते हो, जैसे ये है कि नशे में धुत, अब इसको नशे में धुत जो नहीं सुना होगा वो द वाला कर देगा, ठीक है, इसमें दौर वाला द आता है ना वो वाला, तो ये आपको आता है अच्छी बात है, लेकिन नहीं आता तो इसमें आप क्लियर कर सकते हैं। धीरे धीरे आप करेंगे ना तो हाँ सेव होता जाएगा। देखो सेव मुरमुरा भी इसमें शब्द आया था, आ, और क्या शब्द था। ऐसे डेली क्या करो तो आपको बीस दिन में आपको खुद को पता चल जाएगा कि हाँ मैंने क्या किया है और क्या बेनिफिट मुझे हुआ है उसका, है ना। तो घूर्णन देख लेना, बड़े की मात्रा आती है। और, और तो क्या शब्द है इसमें, रुचि आ गया, देखो ये पैराग्राफ के लास्ट में है तो रुचि है, ये रुचि नहीं है, रुचि है, रुचि, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, ऐसे जैसे मैं एनालाइज करता हूँ ना, ऐसे डेली एनालाइज किया करो आप खुद से, हिंदी भी देखा करो और बाकी इनकी फिर इसको शॉर्ट हैंड में बना के इसकी प्रैक्टिस भी किया करो। अब मैं सारे शब्दों की तो शॉर्ट हैंड बना नहीं सकता, जो मुझे लगता है कि हाँ ये कुछ हार्ड आउटलाइंस हैं जो बनानी चाहिए वो मैं बना के Telegram पे डाल देता हूँ, तो इसलिए आप Telegram भी ज्वाइन कीजिए और इसके पीडीएफ भी आपको वहाँ पे मिल जाती है। जैसे देखो इसमें कुछ कुछ शब्द हैं ऐसे दोस्तों, वहाँ पे भी ऐसे शब्द आ जाते हैं जो अपन ने कभी देखे नहीं होते हैं। कुछ नया सा शब्द है जैसे अमरैया और ये एक शब्द अमराइया, अब किसी ने सुना होगा तो अच्छी बात है, लेकिन कई ऐसे शब्द हैं जो बाई चांस यूज होते हैं, तो ऐसे शब्दों को आप देख लिया करो, ठीक है। ये यूज हो जाते हैं डिक्टेशन में भी, कोई बड़ी बात नहीं। मायावी, ठीक है, तो ऐसे किया करो, ठीक है दोस्तों। और पीडीएफ और आउटलाइंस के लिए आप Telegram चैनल ज्वाइन कीजिए। Telegram चैनल, Telegram पे जाके आप डायरेक्ट सर्च भी कर सकते हैं Stenographer Lokesh, और बाकी आपको डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक दे दिया जाता है, तो आप वहाँ से भी डायरेक्ट ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। Thank you.